एकमों फिर से धपके के कहानी लोट कर आ रही है। यहाँ धपके प्यार की 2 अपने नए सेजन के साथ फिर से छाने को तैयार है। शो के दूसरे सेजन के शुरुवात 4 अक्टूबर से हो रही है। ऐसे में हर कोई जाना चाता है कि आखिर इस बार की थपके पिछली बार की थपके से कितनी अलग है। वह यब शो की लीड आख्रेस जग्यासा सिंग ने पहले एपिसोड के आनेर होने से पहले अपने किरदार और शो की लीड रोल पर बहुत कुछ शेथ किया है। आपको बता दे कि शो की पहले सेजन में भी जग्यासा सिंगी लीड रोल में नज़र आई थी और उन्होंने अपने किदार थपके से सब का दिल जीत लिया था। और आप टाइमस ओफ इंडिया के साथ बाचित में जग्यासा ने शो की दूसरी सेजन का हिस्सा बनने पर काफी खुशी जाहिती है। जग्यासा ने बताया कि इस बार शो की कहानी, कास्ट और ट्रीटमेंट बिलकुल ही अलग होगा। पिछली सेजन से सिर्फ मुझे और आक्टरस जेब हटचार्जी को ही चुना गया है। कहानी कैसी लड़की की होगी जो हकळाती है। लेकिन इस बार एक अलग स्क्रिप्ट होगी। इस बार थपकी आपने विश्वास से भरपूर, मस्बूत और काफी बिंदास नजर आईगी। आपको बता दे कि जिग्यासा शक्ति जैसे दमदार शो में ट्रांसजेंडर के रोल को निभा कर काफी लाइम लाइट में रही। और शक्ति शो को कुट करने के बाद ही जिग्यासा ने थपकी टू को साइन किया है। ऐसे में शक्ति शो से थपकी टू को जोईन करने पर जिग्यासा कहती है। ऐसा बहुत कम होता है जब आप किसी बड़े शो का हिस्सा होते हैं जिसमें एक मजबूत किरदार होता है तो आपको दूसरे शो में मौका मिलता है जो उतना ही दिलचस्प और मजबूत होता है मैं थपकी प्यार की शो में मेल निभाने जा रही हूँ जिसे मैंने पहले निभाया था ये तक और्डिन्स के साथ अच्छी तरह जुडा था मैं खुश नसीब हूँ कि मुझे थपकी मिली लेकिन दुख भी है कि शक्ति में मेरा सफर खत्म हो गया है वल जिग्यासा की बातों से ये तो साफ हो गया कि थपकी इस बार पिछले सीजन की तरह डरी सहमी नहीं नजर आएंगी बल्कि काफी अलग और नया अंदाज आपको शो में देखने को मिलने वाला है थपकी प्यार की टूमे आपको बता दे कि शो का पहला प्रोमो हाल ही में सामने आया है जिसमें थपकी के रूप में जिग्यासा काफी कमाल की नजर आ रही है इस बार शो में जिग्यासा के अपोजिट मनिश गोपलानी नहीं बलकि अक्टर अकाश अभूजा नजर आएंगे जिनके साथ थपकी की लव स्टोरी देखने को मिलेगी वेल शो चार अक्टूबर से शोम छे बज़े की टाइम स्लोट पर ओन येर किया जा रहा है ऐसे में देखने दिलचस्प होगा कि इस बार भी धपकी की कहानी को वैसा ही प्यार मिलता है या नहीं जिसकी पिछली बार मिला था